नमस्कार में पिंटू शिंग्यादो आप सभी का स्वागत करते हैं भोजपुरी रिमजी में दोस्तों कुछ दिन पहले मुंबई में ग्रीन सिनेमा आवार्ड आयोजित किया गया था आप सभी को पता है जिसमें कि भोजपुरी के कई सारे दिगज कालाकार पहुंचने वाल थे या फिर वाले थे यूं कहले लिकें जब यह आवाड सो शमारो सामिल जब मतलब शाम जैसे जैसे डलते गया वैसे वैसे कयास लगाए जा रहे थे कि भया भोजपुरी के सुपर स्टार ट्रेंडिंग स्टार पावर स्टार जुबले स्टार सब वहाँ पर का तो वहाँ पर कोई भी भोजपुरी का एक जो बहुत बढ़ा चैरा होता है वो शामने नहीं आया नहीं मनोस्तिवारी दिखे नहीं रभी किसन देखे नहीं निरहवा दिखे नहीं खेसारी लल्यादो दिखे नहीं पवन सिंग दिखे और दिखे तो कॉन जो लोग अभी इस इंडस्ट्री में स्ट्रगल कर रहे हैं, नाम तो है लेकिन उस मुकाम पर नहीं हैं, जिस में मुकाम की तुनला हम खेसारे लालयादो, पवन सिंग, रभी केशन, मनोस्तिवारी और निरहुआ से कर दें, लेकिन फिर भी अवाड्स को शमारों को समानित किया गया है, कई स सारे लोगों को कई सारे आवाड्स मेरे, कई सारी चर्चाएं भी हुई, कई सारी वहां से खबरे भी वाइरल हुई, कई लोग उसको लेकर ट्रॉल भी हुए, कई लोग बेस ट्रेक्टर का आवाड़ पाने के बाद भी लोगों के दुआरा ट्रॉल किये जा रहे, तो ये क कईने कई चीजे चलती रहती है और यह आउट को आउजित किया गया उसमें कई सारे और भी कलाकार पहुंचते नजर आये थे लिकिन जिस तरीके से आप सभी को पता है कि इंटरव्यू के दवरांग पूछा गया था कि पहुंचे लाले आदों नहीं पहुंचे इतने बड़ परिवारबाद या फिर नपोटीजम टाइप की बाते हो रही है इस ग्रीन सिनेमा अवार्च को लेकर देकि इसके बावजूद भी खेसारी लालियादों को इतने जादा अवार्ड मिल गए हैं मतलब इतना जादा अवार्ड मिल गए हैं कि आप उसका एक्सपेक्ट ही नह नहीं फिर भी रिकाडो में उन्होंने रिकॉर्ड बना दिया जियां बात कर रहे हैं कि खेसारी लालियादों को टोटल अगर का आ जाए तो उनके फिल्म को लेकर उनको प्रस्न लेकर पांच बड़े बड़े अवार्च में मिले हैं पहले तो उनका मिला है बेस्ट डानेम मेहंदी लगा के रखना पार्ट 3 को खेसारी लालियादों के फिल्म को मिला है तिसरा आवार्ड चोथा आवार्ड की बात करें तो मेहंदी लगा के लिखना पार्ट 3 में जो एक्ट्रेस हैं यानि कि शहर अपसा उनको बेस्ट डेविव एक्ट्रेस का आवार्ड उसमें मि जब कि वह आपर गए भी नहीं हुए थे और उनके नाम गूजे वहाँ पर मतलब गए नहीं थे फिर भी नाम गूजे लिकिन जब सवाल आता है कि बोजपुरी के पावर इस्टा बोजपुरी के ट्रेंडिंग इस्टा खेसारी लाल यादो पॉण सिंग नहीं पहुंचे आप नहीं गए लेकिन फिर भी गिरेंड सिनेमा आवाड जो है पूरा का पूरा खेसारी लाल यादो की फोकस तरफ था और खेसारी लाल यादो साथ इसलिए बोजपुरी के ट्रेंडिंग इस्टार कहे जाते हैं नहीं गए फिर भी हिला के रख दिये और उनका ही नाम पसंद करते हैं दो सब्सक्राइब करकर जरू जोड़िएगा आप सबी को बहुत बहुत धन्यवाद